नमस्कार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत बड़ी जो है कि एक खुशखबरी निकल कर आ रही है। आइए इसको पूरे विस्तार से देखते हैं। जैसा कि हम आपको बता दें कि प्रदेश सरकार द्वारा आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय में वृद्धि को लेकर प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है। तो आइए इसको पूरे हम विस्तार से देखेंगे। जैसा कि आपको स्क्रीन पर हेडलाइन दिख रहा होगा कि कर्मचारियों और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का मानदेय बढ़ाने की तैयारी में सरकार विभाग ने तैयार किया प्रस्ताव। तो जैसा कि हम आपको बता दें कि सरकार की तरफ से जो है कि प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के मानदेय में वृद्धि को लेकर। तो आइए इसको पूरे विस्तार से देखते हैं कि कितना तक जो है कि वृद्धि हो सकता है और कितना जो है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का मानदेय जो है कि हो जाएगा। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि कर्मचारी और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को जल्द ही बड़ी खुशखबरी देने जा रही है। बता दें कि जल्द ही उनके मानदेय में वृद्धि की जाएगी, इसके लिए प्रस्ताव तैयार किया गया है। वहीं प्रस्ताव को वित्त विभाग को भेज दिया गया है। वहीं यदि प्रस्ताव को मान्य किए जाते हैं तो कर्मचारियों के वेतन बढ़कर ग्यारह हज़ार एक सौ रुपये तक जो है कि पहुंच जाएगा। तो जैसा कि हम आपको बता दें कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का जो नया मानदेय होगा वो ग्यारह हज़ार एक सौ रुपया जो है कि हो जाएगा, जिसको वृद्धि करके इतना बताया जा रहा है कि ग्यारह हज़ार एक सौ रुपया कर दिया जाएगा। यहाँ पे बता दें कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की हड़ताल का काफ़ी जो है कि असर देखने को मिल रहा है, जिससे देखते हुए राज्य सरकार जल्द ही मानदेय में वृद्धि करने की घोषणा जो है कि कर सकती है। हम आपको बता दें कि प्रदेश में हजारों की संख्या में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं द्वारा हड़ताल की जारी की रही है। राज्य सरकार से उन्हें मानदेय वृद्धि करने की मांग को जारी रखे हैं। आज हड़ताल का बाईसवां दिन है। छत्तीसगढ़ में आंगनबाड़ी केंद्र बंद होने की वजह से लाखों हितग्राहियों को पोषाहार वितरण की व्यवस्था बंद कर दी गई है। स्पष्ट किया गया है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की मांगे के जो है कि सुना जाएगा और उनके मानदेय में जो है कि वृद्धि किया जाएगा। तो हम आपको बता दें कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा जो हड़ताल किया गया है उसका जो है कि बहुत बड़ा असर देखने को मिल रहा है। जैसा कि हम आपको बता दें कि सरकार द्वारा प्रस्ताव को जो है कि तैयार किया गया है, जल्द ही आप लोगों के मानदेय में वृद्धि को घोषणा जो है कि कर दी जाएगी सरकार की तरफ से। यही साफ साफ बताया जा रहा है कि जो मानदेय में वृद्धि करके जो नया मानदेय किया जाएगा वो ग्यारह हज़ार एक सौ रुपये का जो है कि मानदेय किया जाएगा। तो आप लोग जो है कि कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या ये मानदेय जो है कि जो दिया जा रहा है उससे आप संतुष्ट हैं या नहीं हैं। ये छत्तीसगढ़ से जो है कि खबर निकल कर आ रही है आंगनबाड़ी बहनों के लिए ग्यारह हज़ार एक सौ रुपया कर दिया जाएगा। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं क्या आप संतुष्ट हैं या नहीं। तो ये रहा आज की बड़ी खबर जो हम आपको पूरे विस्तार से दी गए हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।